भारतीय टीम के कप्तान विराट कोहली और बीसीसीआई के बीच में जो भी मतभेद थे वो अब सामने खुल करके आ गए, क्योंकि जैसे ही विराट कोहली ने टी ट्वेंटी की कप्तानी से अपने आप को अलग किया और टी ट्वेंटी कप्तानी छोड़ने की ऐलान किया, उसके बाद जितने भी अंदर की बातें थी वो सारे बाहर आ गए हैं। और आज कुछ बहुत बड़ी बड़ी जानकारी बाहर आई है जिसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले भी बताया और उसमें और भी ज़्यादा डिटेल्स आई है। और आप सभी को बता दूं कि जो खबर है उसके मुताबिक सबसे पहले बात तो विराट कोहली जो है रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन से हटाना चाहते थे टीम इंडिया के। आप लोगों को पता होगा कि रोहित शर्मा जो है अभी फ़िलहाल टी ट्वेंटी और ओडीआई दोनों के ही वाइस कैप्टन है, तो विराट कोहली बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि रोहित शर्मा जो है वाइस कैप्टन बना रहे। वो चाहते थे कि दो अलग अलग खिलाड़ी दोनों फॉर्मेट यानी कि टी ट्वेंटी और ओडीआई में जो है वाइस कैप्टन की जिम्मेदारी निभाए और बाकायदा दो खिलाड़ी के नाम भी विराट कोहली ने बीसीसीआई के सामने जो है प्रस्तुत किए थे, इस तरीके की भी खबर है। और उन्होंने कहा था कि जो रोहित शर्मा वाइस कैप्टन है उनको हटा करके इन दोनों खिलाड़ी को जो है टी ट्वेंटी और ओडीआई दोनों में अलग अलग खिलाड़ी को जो है वाइस कैप्टन बनाया जाए। लेकिन आप सभी को बता दूं कि बीसीसीआई ने विराट कोहली की इस प्रस्ताव को सिरे से खारिज कर दिया, इस तरीके की खबर सामने निकल के आई है। वहीं इसके अलावा जो दूसरी बड़ी खबर सामने निकल के आई है उसकी अगर हम बात करें तो आप सभी को बता दूं कि दूसरी खबर ये है कि आप लोगों को पता होगा कि कुछ ही दिन पहले जब इंडिया और इंग्लैंड के बीच में ओडीआई का सीरीज हुआ था उसमें शिखर धवन को टीम में शामिल नहीं किया गया था। और अब जो खबर आई है उसके मुताबिक विराट कोहली ने बीसीसीआई के सामने ये प्रस्ताव रखा था कि शिखर धवन को ओडीआई की टीम में शामिल किया जाए, लेकिन वहां पर सिलेक्टर्स ने जो है कहीं ना कहीं विराट कोहली की बात नहीं मानी और शिखर धवन को टीम में शामिल नहीं किया गया। ये भी खबर सामने निकल के आई है। तो ये दो बड़ी खबर है जो कि विराट कोहली की टी ट्वेंटी की कप्तानी से इस्तीफा देने के बाद सामने निकल के आई है और कहीं ना कहीं ये बहुत महत्वपूर्ण खबर है। और इससे ये बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाते हैं कि जो विराट कोहली टीम इंडिया के कप्तान है और जो बीसीसीआई है सिलेक्टर्स है, उन सभी के बीच में जो है कुछ ठीक नहीं है और उन दोनों के बात जो है मिल नहीं रहे हैं, उन दोनों के विचार मिल नहीं रहे हैं और दोनों में टकराव की स्थिति है। साथ ही साथ विराट कोहली की रोहित शर्मा के साथ भी रिश्ते अच्छे नहीं है, उनके साथ भी टकराव के मूड में है और कहीं ना कहीं विराट कोहली रोहित शर्मा को जो है टी ट्वेंटी और ओडीआई में वाइस कैप्टन के रूप में नहीं देखना चाहते हैं टीम इंडिया के, इसीलिए जो है उन्होंने उनको जो है वाइस कैप्टन से हटाने के लिए बीसीसीआई को जो है प्रस्ताव दिया। ये खबर सामने निकल के आ रही है। वहीं आप लोगों को पता होगा कि पिछले कुछ ही दिन पहले ये खबर थी कि विराट कोहली और रोहित शर्मा में बिल्कुल ही बातचीत बंद हो गई है, जिसके बाद बीसीसीआई ने दोनों की एक मीटिंग कराई थी जिसमें बीसीसीआई ने मध्यस्थ का भूमिका निभाया था और खबर थी कि उसके बाद उन दोनों के बीच में अच्छे संबंध हो गए थे। लेकिन आप सभी को बता दूं कि अचानक से फिर ये खबर सामने निकल के आया है, जिसके बाद कहीं ना कहीं जितने भी भारतीय क्रिकेट के फ़ैन हैं उन सभी का जो मन है वो बहुत विचलित हो गया है, क्योंकि टीम इंडिया में इस तरीके की उठापटक चल रही है अंदरूनी रूप से और बाहर किसी को खबर नहीं थी जब तक विराट कोहली ने इस्तीफा नहीं दिया टी ट्वेंटी की कप्तानी से। लेकिन जैसे ही उन्होंने इस्तीफा दिया उसके बाद ये तमाम चीज़ें जो है अब एक एक करके बाहर आ रहे हैं।
और ये तो कुछ ही खबर है, आने वाले दिन में और भी खुलासा हो सकते हैं, इस तरीके की भी खबर है। क्योंकि लेटेस्ट ही में अगर हम बात करें तो खबर ये भी थी कि विराट कोहली जो है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के टीम जो कि घोषित हुआ है उसमें युजवेंद्र चहल को रखना चाहते थे, लेकिन सिलेक्टर्स ने उनको नहीं रखा। इस तरीके की भी खबर आ रही है। हालांकि इनमें कितने सच्चाई है इसका कोई जो है पुष्टि नहीं हो पाया है, लेकिन खबर ये भी है कि विराट कोहली जो है युजवेंद्र चहल को टी ट्वेंटी जो वर्ल्ड कप की टीम है उसमें रखना चाहते थे, लेकिन बीसीसीआई के जो सिलेक्टर्स हैं उन लोगों ने मना कर दिया और उनका नाम शामिल नहीं किया गया। तो तमाम तरीके की बातें अब सामने आ रही है जो कि साफ स्पष्ट कर रहा है कि भारतीय टीम के जो कप्तान है विराट कोहली और जो बीसीसीआई है सिलेक्टर्स है उनके बीच में कहीं ना कहीं टकराव है, मन मुटाव है, दोनों के विचार नहीं मिल रहे हैं, दोनों की सोच मेल नहीं खा रही है और जिसके कारण से टीम इंडिया जो है कहीं ना कहीं अब फंसती हुई नज़र आ रही है, खास करके कप्तानी के मामले पर और एक अंडरस्टैंडिंग के मामले पर, क्योंकि रोहित शर्मा विराट कोहली के बीच में अगर अंडरस्टैंडिंग नहीं है, बातचीत नहीं है, मनमुटाव है, तो ये कहीं ना कहीं भारतीय टीम के लिए अच्छे संकेत निश्चित रूप से नहीं है और इसका जो है परिणाम भारत को उठाना भी पड़ सकता है आने वाले दिन में। तो बने रहिए हमारे साथ, जैसी अपडेट आएगी हम ज़रूर देंगे। लेकिन इस सारे मसले पर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर दे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। नमस्कार, धन्यवाद।